हाय गाइस, आप सबका हमारे YouTube channel GurMantra shiksha ka granth में बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपकी एजुकेटर सरन्या और आज हम पढ़ने वाले हैं part 3 of animal biotechnology. So आपको पता है कि गेट एग्जामिनेशन के लिए थोड़े ही दिन बचे हैं, अभी हमारा पोर्शंस भी उतना ज़्यादा नहीं है। Animal biotechnology के लिए शायद 3 क्लासेस और होंगे, उसके बाद हम शुरू करेंगे जेनेटिक्स। जेनेटिक्स सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है, इसलिए मैंने उसको लास्ट में रखा है ताकि जितना भी आप समझ सके उसे डायरेक्टली एग्जाम में उसका परफॉर्मेंस कर दें, ठीक है। जो चीज़ थोड़ी मुश्किल है वो एग्जाम के टाइम में आप नज़दीक में पढ़ाई करोगे तो ज़्यादा याद रहेगा आपको। एंड ऑल्सो उसके बाद हम करेंगे P Y Qs, like, uh, 10 years, past 10 years के पी वाई क्यूज हम करेंगे। ओके, मैं आपको ट्राई करूँगी कि उतना करवा पाऊँ, अ, पर जितना होगा उतना डेफिनेटली हम करेंगे। मैं तो चाहती हूँ कि 10 इयर्स का ही आपके लिए करा दूँ, ठीक है। सोच रही हूँ कि मैं पूरा 10 इयर्स का करा दूँ। आपको क्या करना है, उससे पहले आपको रिवाइ-, रिवीजन करना शुरू करना है। ओके, रिवीजन करना शुरू करना है क्योंकि P-, P Y Q session आपके लिए it's not going to be like a learning, okay, normal lecture की तरह नहीं होने वाला है। पी वाई क्यूज आपके लिए टेस्ट होने वाला है। तो आप क्या करेंगे, शुरू से बायोकेमिस्ट्री से जहाँ से हमने शुरू किया था ता-, वहाँ से लेके अभी तक जितना भी पढ़ाया है सब कुछ रिवीजन कर लीजिएगा, कंप्लीट रिवीजन। और आपको यूनिट वाइज मैं टेस्ट नहीं ले, अ, लेने लेके आने वाली, पूरा का पूरा सारा का सारा हम क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे, नॉट यूनिट वाइज, मगर जित-, जैसे क्वेश्चन पेपर में है उसी ऑर्डर में हम सॉल्व करेंगे। तो आप लोगों को सारा के सारा कॉन्सेप्ट फिंगर टिप्स में होना चाहिए। और ये पी वाई क्यूज को सॉल्व करना इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि previous year question paper GATE की स्टैंडर्ड के ही होते हैं, क्योंकि वो गेट का ही एग्जाम है। तो if you are able to solve all the questions in the GATE standard, तो आप आने वाला गेट भी बहुत अच्छी तरह से कर पाएंगे। ओके, तो हमारा, अ, I think last 10 days यही काम रहेगा। ओके, लास्ट 10 डेज में हम यही करेंगे, पूरा 10 इयर्स का क्वेश्चन पेपर्स कंप्लीटली सॉल्व करेंगे। ओके, कंप्लीटली सॉल्व करेंगे। और अगर टाइम मिला तो मैं, अ, और ज़्यादा न्यूमेरिकल्स भी आपके लिए लेके आऊँगी, एक्स्ट्रा न्यूमेरिकल्स। ओके, तो आप शुरू कर दीजिएगा, पढ़ाई करना शुरू कर दीजिएगा, रिवीजन करना शुरू कर दीजिएगा। अगर आप, अब, अभी तक आप लोगों ने नहीं किया है तो इट्स ओके, मगर अब शुरू करना है, क्योंकि जब मैं पी वाई क्यूज शुरू करूंगी वहां आप आके आप लोग लर्निंग नहीं करेंगे। लर्निंग का फेज खत्म हो चुका है जिस दिन आपका पी वाई क्यू सेशन शुरू हो रहा है। ओके, लर्निंग का फेज खत्म हो चुका है, वो एप्लीकेशन प्रैक्टिस का फेज है। ओके, वहां जाके अपना पूरा का पूरा कंसंट्रेशन के साथ आप क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ओके, तो क्या-क्या बेनिफिट्स होगा इससे आपको? प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस GATE के स्टैंडर्ड क्वेश्चंस के तरह हैं, तो आप उस डिफिकल्टी लेवल के क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएँगे। ओके, सेकेंडली, जैसे जैसे क्वेश्चंस आप सॉल्व करते जा रहे हैं आपका स्किल उतना ही बढ़ता जाएगा। थर्ड, आपका कॉन्फिडेंस इतना अच्छा हो जाएगा कि जब आप GATE के क्वेश्चन पेपर को देखोगे ना तो आपको डेफिनेटली कोई भी दिक्कत नहीं होगी, टेंशन नहीं होगी, बहुत आराम से उस क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे और आराम से सब कुछ करोगे। ओके, तो बहुत सारी रीजंस हैं जिसकी वजह से हम PYQs कर रहे हैं। ओके, ताकि अगर एक दो कॉन्सेप्ट आप लोगों को नहीं भी पता है तो उसमें भी क्लियर हो जाएगा। ओके, क्योंकि पढ़ाई करना एक जगह है और उसको अप्लाई करना दूसरी जगह। हमारा एग्जाम अप्लीकेशन के जगह पे आता है, तो पढ़ाई बेसिक्स का होता है, क्योंकि जब आपको जानोगे तभी तो उसको अप्लाई कर पाओगे, तो पढ़ाई अप्लीकेशन तक ले जाएगा आपको। So I really want you guys कि आप लोग अपना प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए, रिवीजन वाला। ओके, प्रिपरेशन तो आप करते ही आ रहे हैं, ये थर्ड महीना चल रहा है आपका, तो you will start with revision. Okay, high time है, अब रिवीजन शुरू कर दोगे ना आराम से खत्म हो जाएगा जब तक मैं आपका जेनेटिक्स पढ़ा दूँगी। फिर जब PYQs शुरू करूँगी इतने तैयार आओगे आप लोग और अच्छी तरह से सारे क्वेश्चंस को फुल ऑन सॉल्व करोगे। ओके, तो मैं यही चाहती हूँ, मैं आपको छोड़ूँगी नहीं जब तक आप सारे क्वेश्चंस को कंप्लीटली सॉल्व कर दो, क्योंकि मैं रियली चाहती हूँ कि आप GATE में बहुत अच्छा परफॉर्म करें, क्योंकि आप लोगों ने तीन महीने इसके लिए डेडिकेटेडली हार्डवर्क किया है। अगर हार्डवर्क किया है तो उसके लिए रिजल्ट भी तो आना चाहिए ना। हार्डवर्क किया मगर रिवीजन नहीं किया तो रिजल्ट तक कैसे पहुंचोगे? पढ़ाई की मगर रिवीजन नहीं किया तो सॉल्व नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि रिवीजन इज अ फेज जहाँ आप, आप लोग जो भी चीज़ आप लोगों ने देखा है वीडियोस में और जो भी नोट्स अपने बनाए हैं अपने लिए उसको दोबारा पढ़ोगे। ओके, दोबारा पढ़ोगे और मतलब याद करोगे, सबको सारी चीज़ें याद करोगे और रिकॉल करने की कोशिश करोगे कि कितना हमने समझा है या फिर कुछ समझ नहीं पाए तो दूसरी बार कैसे समझेंगे। ये सब कुछ आपका रिवीजन फेज में हो जाना चाहिए। जब आप PYQs के फेज में आ रहे हैं तब आपको कोई डाउट्स होना नहीं चाहिए, किसी भी कॉन्सेप्ट में दिक्कत डेफिनेटली होनी नहीं चाहिए। अगर दिक्कत है तो रिवीजन फेज में उस दिक्कत को दूर कर दीजिएगा। You have to be hundred percent confident. जब आप अच्छी तरह से कॉन्फिडेंट हैं तो PYQs की तरफ आइएगा। ये टाइम है आपका रिवीजन शुरू करने का। रिवीजन को शुरू कर दीजिए, जो भी कॉन्सेप्ट्स हमने पढ़ा है उसको दोबारा पढ़िए, दोबारा पढ़िए और दोबारा पढ़ते ही रहिए, रिकॉल करते ही रहिए। अगर कोई कॉन्सेप्ट नहीं आता या फिर याद नहीं है तो वीडियोस दोबारा भी देख सकते हैं। आपको पता है सिर्फ हाफ एन आवर का वीडियो है, okay, maximum half an hour का ही वीडियो है।
देख लीजिएगा, अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर, क्रिस्टल क्लियर बना दीजिएगा। ओके, मैं यही आपके लिए चाहती हूँ ताकि जब अब हमारा पीवाईक्यूज फेज शुरू होगा आप इतना अच्छा परफॉर्म करो कि आप इतने कॉन्फिडेंट गेन कर लो कि जब गेट एग्जाम देने जाओगे तो इतनी अच्छी तरह से आप कर पाओगे। ओके, क्योंकि ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, next phase of your life को डिसाइड करने वाला है। तो शुरू कर दीजिएगा आपके रिवीजन को। मैंने अभी बताया है रिवीजन के लिए क्योंकि ये हाई टाइम है। अगर आप लोग रिवीजन ऑलरेडी करते आ रहे हैं तो फिर आपको दिक्कत लेने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। मगर ऐसे कोई बच्चे हैं जो अभी तक रिवीजन नहीं कर रहे हैं, सिर्फ वीडियोस देख रहे हैं, तो उनके लिए मैं ये स्पेशली बताना चाहती हूँ कि आप अपना रिवीजन शुरू कर दीजिएगा from the first video onwards. अभी तक जितने भी वीडियोस मैंने आपको कराए हैं, मैंने आपको हमेशा बताया कि जैसे जैसे वीडियोस देख रहे हैं छोटे छोटे अपने लिए नोट्स बना दीजिएगा, क्रिस्प नोट्स जिसको आप पढ़ के रिवीजन कर सके। तो उस नोटबुक को लीजिएगा, वहाँ से पढ़ाई करना शुरू कर दीजिएगा। ओके, अगर कोई कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा है तो वीडियोस दोबारा देखिएगा, कोई यहाँ वहाँ दिक्कत हो रही है तो आप हमें बता सकते हैं क्योंकि हम यहाँ आपके लिए ही है। Okay, so you can let me know अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है तो। एंड ऑल्सो कुछ और चीज़ें आपको चाहिए तो भी आप मुझे बता सकते हैं। आपके कमेंट्स में वैसे भी पढ़ के रिप्लाई करती ही हूँ, तो आपकी सजेशंस के हिसाब से हम और कुछ करना चाहेंगे तो भी कर सकते हैं। तो अभी के लिए प्लान यही है कि हम animal biotechnology को कंप्लीट करेंगे, फिर जेनेटिक्स शुरू करेंगे और जेनेटिक्स को भी खत्म करेंगे। Then we will go with PYQs. PYQs for past ten years करेंगे, दैट्स इट। आपका गेट का प्रिपरेशंस हंड्रेड परसेंट खत्म हो जाएगा। ओके, शुरू से लेके द फर्स्ट वीडियो से लेके आपका पीवाईक्यूज एंड तक का ये सफ़र आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर आप लोगों ने रोज़ वीडियो फॉलोज किए हैं तो आपको कोई भी दिक्कत होएगी ही नहीं। ओके, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ये मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ दे सकती हूँ। ओके, क्योंकि मैं आपके लिए नोट्स इतनी क्रिस्प और इतनी अच्छी तरह से ही बना रही हूँ, क्यों स्पेशली जेनेटिक्स के लिए, हर चीज़ के लिए तो क्रिस्प ही लेके आ रही हूँ। मतलब ऐसे नोट्स जो आप पढ़ोगे उतना काफ़ी है, गेट एग्जाम के लिए इतना काफ़ी है, इससे ज़्यादा ना तो वो पूछेंगे और इससे ज़्यादा गेट का लेवल है ही नहीं। तो मैं आपके लिए इतना क्रिस्टल क्लियर नोट्स लेके आ रही हूँ। तो जेनेटिक्स एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, इन डेप्थ में हमें समझना पड़ेगा, तो मैं आपके लिए डेफिनेटली उसके लिए भी क्रिस्टल क्लियर और क्रिस्प नोट्स ही लेके आऊँगी ताकि आप सारे कॉन्सेप्ट्स को अच्छी तरह से समझ लें, क्योंकि बहुत बच्चों ने मुझे पहले से ही बताया है कि जेनेटिक्स बहुत डिफिकल्ट है। वैसे बताऊँ तो जेनेटिक्स उतना डिफिकल्ट नहीं है, जेनेटिक्स बहुत ईजी है, मज़ेदार है और मतलब आप अच्छी तरह से उसमें स्कोर कर सकते हैं। डिफ़िकल्ट तो बिल्कुल भी नहीं है और मेरी क्लास को देखने के बाद आपको डिफ़िकल्ट लगेगा भी नहीं, क्योंकि आपके हिसाब से जिन बच्चों को जेनेटिक्स आता भी नहीं है उनके लिए भी, और जो बच्चे जेनेटिक्स कुछ अच्छी खासी हद तक जानते हैं उनके लिए भी इस पूरी रेंज को मैं कवर कर दूंगी। जो नहीं जानते से लेके जो कुछ ना कुछ तो जानते हैं, पूरा का पूरा रेंज मैं आपके लिए कवर कर दूंगी, बिल्कुल बेसिक से ही लेके आऊंगी। तो प्लीज़ जेनेटिक्स चैप्टर्स को डेफिनेटली स्किप मत कीजिएगा क्योंकि सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ओके, और मैथ्स की बात करें तो मैथ्स आई डोंट नो अगर आप लोग मैथ्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं कि नहीं, अगर कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट, अ, टॉपिक्स है मैथ्स में पढ़ने के लिए। डेफिनेटली अगर आप बीटेक के स्टूडेंट हैं तो फिर आपके फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर में मैथ्स आया होगा, उतना मैथ्स भी आप अपना नोटबुक में देख के पढ़ लोगे तो काफ़ी है, मतलब वो मोर देन इनफ है। अगर नहीं भी कर पाए तो इट्स ओके, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स मैथ्स को स्किप कर देते हैं। इट्स ओके क्योंकि उसका, अ, परसेंटेज बहुत कम आता है, क्योंकि हंड्रेड परसेंट सिलेबस कंप्लीट नहीं कर पाए तो भी मैथ्स को आप छोड़ सकते हैं। ओके, ये टोटली डिपेंड करता है कि आपकी कैपेबिलिटी क्या है। अगर आप मैथ्स कर सकते हैं तो वेल एंड गुड, अगर आप मैथ्स नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आपके लिए बहुत डिफिकल्ट है और आप चाहते हैं कि मेन कोर्स में आप पढ़ाई करें तो दैट इज़ ऑल्सो फाइन। अगर आप लोग ये पूरी कोर्स, मेरा पूरा कोर्स आप लोग ने देखा है तो उतना काफ़ी है आपके लिए, उससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। I can tell you definitely कि आप लोग अच्छे रैंक्स में आ सकते हैं और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात, आप अपना गेट फर्स्ट टाइम में ही क्लियर कर सकते हैं। ओके, क्योंकि गेट उतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम नहीं है और हमारी प-, तैयारी पक्की है। ठीक है, हमारी तैयारी इतनी पक्की है कि तो हम फर्स्ट टाइम में ही उसको अच्छी तरह से, अ, अच्छे मार्क्स लेके आएंगे। ओके, सो चलिए शुरू करते हैं part three of animal biotechnology. Okay, so cell lines, आज हम पढ़ने वाले हैं cell lines के बारे में। When a primary culture is subcultured, it is known as secondary culture or cell line. Okay, तो पहले हम इसका मीनिंग समझेंगे। आपको पता है कि प्राइमरी कल्चर क्या होता है। ओके, प्राइमरी कल्चर क्या होता है? किसी भी एनिमल के बॉडी से या फिर किसी भी ऑर्गन से आप एक सेल को निकाल रहे हैं, सेल या फिर टिश्यूज को आप निकाल रहे हैं। Okay, you are removing the tissues. उस टिश्यू को आप कल्चर करो तो that is called as primary culture. Okay, that is called as primary culture.
अगर आप प्राइमरी कल्चर से कुछ टिश्यूज लेके फिर सब कल्चर करें, सब कल्चर या फिर passaging, it is also called as passaging, दोनों का मतलब सेम ही है। Okay, if you subculture the primary culture then it is called as secondary culture या फिर it is also called as cell line. Okay, उसको हम सेकेंडरी कल्चर या फिर cell line करके कहते हैं। ओके, cell line ये दो टाइप का होता है। Okay, so your cell line is of two types, एक है फाइनाइट cell line और दूसरा है कंटिन्यूअस cell line. तो फाइनाइट cell line में क्या होता है, the cell lines which go through a limited number of cell division having a limited lifespan are known as finite cell lines. तो फाइनाइट cell lines का डिवीजन, वो भी सेल डिवीजन बहुत लिमिटेड हो सकता है। ओके, बहुत लिमिटेड होता है। जैसे कि अब जब सब कल्चर कर रहे हैं उसे हम पसाज कहते हैं, राइट। मैक्सिमम टेन पसाज तक ठीक ठाक रहेगा, उसके बाद टेन पसाज तक ही वो अपना काम शुरू कर देगा, मतलब वो प्रोलिफरेट करना बंद कर देगा। ओके, टेन पसाज तक। If you subculture it for the first time it is called as passage number one. अगर आप दूसरी बार करोगे तो कहोगे पसाज नंबर टू, तो टेंथ टाइम पसाज करोगे then you will call it as passage number ten. Okay, maximum वहाँ तक ही जा सकता है। ओके, उसके बाद सेल्स में इतनी सारी चेंजेस आ जाती हैं क्योंकि उसको हमने बहुत बार पसाज कर दिया है, तो वो अपनी रेप्लिकेशन की एबिलिटी को खो देता है, प्रोलिफरेट नहीं कर पाता। ओके, और इसको हम कहते हैं सेनेसेंस। सेनेसेंस का मतलब क्या है, सेल की एजिंग हो चुकी है, सेल बूढ़ा हो चुका है। ओके, सेल बूढ़ा हो चुका है तो वो प्रोलिफरेट नहीं कर सकता, वो अपनी प्रोलिफरेशन की एबिलिटी खो चुका है। वो सेल जिंदा तो रहेगा और उसके पास मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होती रहेंगी, मगर वो, मगर वो सेल प्रोलिफरेट नहीं करेगा। Okay, I think you guys understand it, right? तो cells derived from primary cultures of normal cells are finite cell line. अगर हमने प्राइमरी कल्चर में नॉर्मल सेल से, मतलब बॉडी सेल से ही, वो भी अच्छी खासी फंक्शन करने वाली सेल से ही हमने प्राइमरी कल्चर बनाई है और उससे हमें सब कल्चर करके करके सेल लाइंस बनाया है, then that is called as finite cell lines. Okay, जो कि अनलिमिटेड नहीं होता, उसकी प्रोलिफरेशन, प्रोलिफरेशन कैपेसिटी कम ही होती है, that is called as finite cell line.
दूसरा आपका आता है continuous cell line. Okay, next is your continuous cell line. तो कंटिन्यूअस cell line क्या होता है? जब आपका फाइनाइट cell line में कुछ म्यूटेशन या फिर कुछ ट्रांसफॉर्मेशन हो गया और वो एक एबिलिटी को गेन कर लेता है, वो एबिलिटी है कि डिवाइड करे इनडेफिनेटली, मतलब इनफाइनाइटली वो डिवाइड करेगा, इमॉर्टल सेल्स बन जाएगा। ओके, लगातार इट कैन डिवाइड, तो उस सेल को हम कहते हैं continuous cell line. Okay, that is called as continuous cell line. So such transformation, ये ट्रांसफॉर्मेशन किस वजह से होते हैं? म्यूटेशन की वजह से होते हैं। तो ऐसे म्यूटेशन या फिर ट्रांसफॉर्मेशंस कैन अकर स्पॉन्टेनियसली, मतलब अपने आप से हो सकता है, या फिर हम सेल कल्चर में इस प्रॉपर्टी को इंड्यूस करा सकते हैं, या फिर using by some chemicals, virus के थ्रू हम इस प्रॉपर्टी ट्रांसफॉर्मेशन को इंड्यूस करा सकते हैं फाइनाइट cell line में, तब जाके वो बनेगा कंटिन्यूअस cell line. ओके, ये एक तो ये स्पॉन्टेनियसली होगा, या फिर केमिकली, या फिर वायरली, या फिर हम सेल्स, ये जो प्राइमरी सेल्स निकाल रहे हैं ना, वो आप कैंसर सेल से निकालो, नॉर्मल सेल से नहीं, कैंसर सेल से अगर आप अपना प्राइमरी सेल कल्चर बनाओगे तो that will be your continuous cell line, क्योंकि आपका कैंसर सेल का एबिलिटी ही होता है कि वो इमॉर्टल है और कंटिन्यूअसली वो ग्रो कर सकता है। ओके, तो कंटिन्यूअस cell line या तो नेचुरली हो सकता है, या फिर आप मैलिग्नेंट टिश्यूज जैसे कि कैंसर से अपना प्राइमरी कल्चर निकालो, या फिर आप टिश्यूज में ट्रांसफॉर्मेशन ला दो यूजिंग सम केमिकल्स या फिर using virus. Okay, so cell cultures prepared in this way can be subcultured and grown indefinitely. Indefinitely मतलब लगातार ग्रो करेगा विदाउट एनी एंड। ओके, वो परमानेंट सेल लाइंस बन जाएगा। एंड दिस इज इमॉर्टल, मतलब उनकी मौत होती ही नहीं है। So these cells are less adherent, मतलब ये एडहेरेंट नहीं होते। एडहेरेंट का मतलब क्या होता है? अटैचमेंट। जिस सरफेस पे वो ग्रो कर रहे हैं वहाँ अटैचमेंट नहीं रखते, ये सस्पेंशन कल्चर की तरह ग्रो करते हैं, बहुत फास्ट ग्रो करते हैं, फस्टीडियस होते हैं न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट के थ्रू, और उनकी सेल डेंसिटी बहुत ज्यादा होती है। आपने, अ, प्राइमरी कल्चर में देखा कि वो it will be like a monolayer, okay, it will be like a monolayer, मगर आपका ये जो कंटिन्यूअस cell line है ये मोनोलेयर नहीं होगा, एक सेल के ऊपर ही दूसरा सेल अपना दूसरा लेयर बना देगा। Okay, so they also have a tendency to grow on top of each other, मतलब एक सेल के ऊपर ही दूसरा सेल भी अपना दूसरा लेयर बना देगा। ओके, सो आपका पूरा सेल कल्चर वेसल में इतना ज्यादा लेयर बन जाएगा कि आप उसे देख पाओगे।
So common cell lines, कुछ कॉमन cell लाइंस है जैसे कि human cell lines, M C F seven breast cancer का cell line है, दूसरा एच एल सिक्सटी लुकीमिया का cell line है, then you have HeLa human cervical cancer cells. आपके लिए एक होमवर्क है, आपको पता करना है कि ये हीला cell line क्या है, ओके, और ये हीला cell line कहाँ से ऑब्टेन किया है, okay, you know it is cervical cancer cell line, मगर एक पर्सन का नाम ही ये हीला है, ओके। उसका फुल फॉर्म अगर आप देखोगे, अब ये एक्चुअली हीला अब्रिविएशन है, उसका फुल फॉर्म देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये हीला सेल्स कौन से, अ, अ, इंसान से लिया गया है, ओके, उनका नाम, ओके। आपको ये कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली डालना है, okay, put it in the comment section. और uh, you can also, uh, let me know एक या दो फिर दो sentence about HeLa cell lines, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हीला cell line ही फर्स्ट ह्यूमन cell line है, ओके। इसमें इतना ज़्यादा रिसर्च करते हैं कि सब कुछ अभी सारा का सारा cell culture related to recombinant protein से लेके वैक्सीनेशन से लेके सब कुछ, कैंसर ट्रीटमेंट तक सब कुछ हीला cell line से ही किया जाता है, क्योंकि this is the first human cell line, okay, human cell line है। फिर आपका आता है प्राइमेट cell line, जहां मंकी पे किया जाता है, African green monkey kidney epithelial cells, okay, African green monkey का किडनी का एपिथेलियल सेल्स को ले, लेके हमने cell line बना दिया, and that is called as Vero, okay. अभी हम जानेंगे applications of cell line. Cells, अभी हमने देखा कि सेल लाइंस क्या होता है, उसकी टाइप्स क्या होती है। Now we will see the applications of cell line. Cell lines की इतनी ज्यादा एप्लीकेशंस है कि पूरा cell culture techniques, tissue culture technique cell line से ही चलता है। इंडस्ट्री पूरा का पूरा cell line से ही चलता है। फर्स्ट इज वैक्सीन प्रोडक्शन. आप cell line को यूज करके अपना वैक्सीन प्रोड्यूस कर सकते हैं, ओके, क्योंकि cell line कंटिन्यूअसली ग्रो कर रहा है, आपका प्रोटीन प्रोडक्शन, वैक्सीन प्रोडक्शन इतना ज्यादा होता है, यील्ड आपको इतना मिलता ही रहेगा, मिलता ही रहेगा विदाउट एनी एंड, ओके, तो आपको यील्ड बहुत ज्यादा मिलेगा। So the ability to grow large amount of virus in cell culture eventually led to the creation of polio vaccine. तो पहला वैक्सीन ये cell culture के थ्रू प्रोड्यूस हुआ था, पोलियो वैक्सीन। उसके बाद rabies, chicken pox, hepatitis B, measles, इन सब के लिए भी वैक्सीनेशन cell line से ही प्रोड्यूस किया जाता है। Researchers had to use live animals to grow the polio virus. मतलब पहले ये सब टेक्निक्स आने से पहले रिसर्चर्स लोगों ने क्या किया, ये पोलियो वायरस को एनिमल में इंजेक्ट करके उसको इन्फेक्ट करा के ही वैक्सीन्स बनाना शुरू किया। मगर जब से सेल कल्चर की टेक्निक की डेवलपमेंट हुई तब से हमने वायरस प्रोडक्शन पे इतना काबू पा लिया है कि हम बहुत बड़े स्केल में वैक्सीन को प्रोड्यूस कर सकते हैं और बहुत सारी ट्रीटमेंट के लिए भी यूज कर सकते हैं। मगर cell line का एक डिसएडवांटेज है कि हम उसे ह्यूमन वैक्सीन के लिए यूज नहीं करते, क्योंकि cell line कहाँ से आता है? मेलिग्नेंट टिश्यू से आता है, कैंसर टिश्यू से आता है, तो उसके पास वो क्वालिटीज होती हैं। अगर उसको हम ह्यूमंस में डालेंगे तो ह्यूमन में भी वो क्वालिटीज जैसे कि कैंसर आ सकता है। Next is virus cultivation and study. Virus को कल्टीवेट करना बहुत ही मुश्किल काम है और उसके लिए, अ, बायोसेफ्टी कैबिनेट्स थ्री तक का जाता है, मतलब बहुत ही सेफ्टी होती है उसके लिए और कॉस्टली भी होता है, बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, लेबर कम होते हैं, ओके, क्योंकि हाईली स्किल्ड लेबर्स ही ज़रूरत पड़ती है। तो वायरस कल्टीवेशन के लिए cell line से अच्छा और कुछ हो ही नहीं सकता। तो जब से cell line का यूज आया है तो वायरस को कल्टीवेट उसी में किया जाता है और उसको स्टडी भी सेल लाइंस में ही किया जाता है, जो कि सबसे ज़्यादा कन्वीनियंट है, इजी है और इजी है, इकोनॉमिक है, ओके, क्योंकि पहले एनिमल्स में वायरस का कल्टीवेशन किया जाता था। Cell lines are convenient for virus research because all the cell material is continuously available, सब कुछ ऑलरेडी प्रेजेंट है, तो cell लाइंस में वायरस का रिसर्च करना बहुत आसान और कन्वीनियंट हो चुका है। Continuous cell lines have been extremely useful in cultivating many viruses previously difficult or impossible to grow. कुछ ऐसे वायरसेस होते हैं जो कि ग्रो करना बहुत मुश्किल होता है, तो वैसे टाइप ऑफ वायरसेस को भी आप कंटिन्यूअस cell line के थ्रू ग्रो कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट आता है आपका application cellular and molecular biology में। तो सेल कल्चर, cell biology और molecula biology में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टूल हो चुका है। स्पेशली ये एक मॉडल सिस्टम की तरह काम कर रहा है जहां हम सेल्स की फिजियोलॉजी या फिर बायोकेमिस्ट्री पढ़ाई कर सकते हैं, जैसे कि सेनेसेंस के बारे में पढ़ सकते हैं, सेल साइकिल्स के बारे में पढ़ सकते हैं, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ के बारे में हम पढ़ सकते हैं। ऑल्सो हम इन सेल्स को ट्रीटमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि अगर ये कैंसर सेल्स को हमने कल्चर किया है तो वहाँ ड्रग्स को देख के देखेंगे कि सेल्स क्या उस ड्रग्स के लिए रिस्पॉन्ड कर रहा है। ऐसे करके हम म्यूटाजेनेसिस, कार्सिनोजेनेसिस स्टडीज भी कर सकते हैं। Okay, the major disadvantage of using cell culture for any of these application is the consistency and reproducibility. Okay, consistent नहीं होता और reproducible मतलब एक बार जो आपका रिजल्ट आया दूसरे बार भी आपका सेम रिजल्ट नहीं आता। ओके, सो इसको ऑब्टेन करने के लिए क्लोनल सेल्स यूज किया जाता है। ओके, इस डिसएडवांटेज को दूर करने के लिए।
कैंसर के रिसर्च में सबसे ज्यादा काम आता है cell line, क्योंकि cell line कैंसर सेल से भी हम ऑब्टेन कर सकते हैं। फिर उस सेल को यूज करके हम ट्रीटमेंट मेथड्स शुरू कर सकते हैं, जैसे कि कोई ड्रग्स देके हम देखेंगे कि क्या कैंसर सेल लाइंस मर रहे हैं कि नहीं, या फिर कोई रेडिएशंस या फिर केमिकल्स, सब कुछ हम, अ, कैंसर की रिसर्च के लिए cell line से कर सकते हैं, ताकि न्यू ट्रीटमेंट मेथड्स को हम ला पाए। जीन थेरेपी, जीन थेरेपी में क्या होता है, आप एक जीन जो कि डिफेक्टिव है उसको नॉकआउट कर दोगे और देखोगे कि क्या इस जीन के बिना सेल्स की फंक्शन नॉर्मल है कि नहीं। तो ऐसी स्टडीज आप cell line में कर सकते हैं। इम्यूनोलॉजिकल स्टडीज, इम्यूनोलॉजिकल स्टडीज के लिए आप cell culture techniques use कर सकते हैं for various immune cells, cytokines, lymphoid cells, उन, उनके बीच की इंटरेक्शंस, ये सब हम अच्छी तरह से पढ़ाई कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक हम आज जानने वाले हैं TRANSGENIC animals. तो TRANSGENIC animals क्या होते हैं? Okay, let's know what is transgenic animals. तो TRANSGENIC का मतलब क्या है? Transgenic animals are the animals with the modified genome. मतलब है कि एक एनिमल में हम एक क्वालिटी लाना चाहते हैं, एक्स्ट्रा क्वालिटी जो उस एनिमल में नहीं है, एक्स्ट्रा ट्रेट। ओके, तो उसके लिए हम एक जीन उस एनिमल की जेनेटिक मटेरियल में ऐड कर देंगे। अब वो एनिमल कहलाएगा TRANSGENIC एनिमल, क्योंकि that animal will be able to produce the gene of our interest. जो जीन हमने उस एनिमल में डाला था वो जीन वो अभी प्रोड्यूस कर पाएगा। प्रोड्यूस करने का मतलब है expression of the proteins. Okay, जो कैरेक्टर हम उस ऑर्गेनिज्म में लाना चाहते थे वो हो सकता है using transgenic animals. Okay, A foreign gene is inserted into the genome of the animal to alter its DNA. DNA में हम कुछ चेंज लाएँगे। So this method is done to improve the genetic traits of the target animal. एक एनिमल के ट्रेट को हम इंक्रीज करने के लिए ये मेथड यूज करते हैं, जैसे कि मिल्क प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए हम काउज में जेनेटिक इंजीनियरिंग कर सकते हैं। ओके, या फिर मिल्क की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए या फिर उसमें विटामिन्स को एक्स्ट्रा ऐड करने के लिए हम जीन्स यूज कर सकते हैं। ओके, सो TRANSGENIC शीप के बारे में बातें करते हैं। आपका फर्स्ट क्लोनिंग प्रोडक्ट था डॉली द शीप। ओके, पहला पहला क्लोनिंग एक शीप में परफॉर्म किया गया था और आपका रिजल्ट आया Dolly sheep. Okay, it was created in Scotland in 1997 with the nuclear transfer technique. Nuclear transfer technique का मतलब है दो सेल्स लिए गए, एक सेल था मैमरी ग्लैंड का और दूसरा सेल था एग सेल। ओके, दोनों के पास न्यूक्लियस है। ओके, अब ये है egg cell. Okay, this is your egg cell. Egg cell की न्यूक्लियस को हटा दिया हमने और सिर्फ साइटोप्लाज्म रखा। ओके, अब ये जो मैमरी ग्लैंड का सेल है ना, मैमरी ग्लैंड का सेल, यहाँ से हमने सिर्फ न्यूक्लियस लिया, सिर्फ न्यूक्लियस लिया और उस न्यूक्लियस को हमने ट्रांसफर किया इस साइटोप्लाज्म में। Okay, now you got a cell fusion. इस सेल को हमने सरोगेट मदर के अंदर डाल दिया, सरोगेट मदर की यूट्रस में इम्प्लांट कर दिया। इवेंचुअली आपको क्या प्रोडक्ट मिला? आपको मिला the product Dolly. Okay, so Dolly, Dolly is the first cloning experiment का रिजल्ट। सो इसको करते करते लोगों ने और भी सोचा कि ठीक है, हमने TRANSGENIC शीप बना तो दिया, मतलब यहाँ क्लोनिंग तो कर दिया, क्या हम TRANSGENIC का भी कुछ कर सकते हैं? मतलब कुछ ह्यूमन जीन को, अ, किसी, अ, एनिमल में डाल के क्या उस जीन को हम एक्सप्रेस करा सकते हैं? ये भी किया गया था और आपका, अ, प्रोडक्ट मिला पॉली। उस एक्सपेरिमेंट का प्रोडक्ट था पॉली। पॉली क्या है? एक TRANSGENIC लैम है, लैम मतलब गोट का बच्चा। ओके, सो उसके अंदर एक ह्यूमन जीन को एक्सप्रेस किया गया। So the development of Dolly and Polly, the first cloned animals, created waves all over the world. मतलब इसका इतना ज्यादा रेवोल्यूशन हुआ था कि बहुत सारे एप्लीकेशन हैं, हम बहुत सारे ह्यूमन प्रोटीन्स को ऐसे एनिमल्स के अंदर बना सकते हैं। सो यहाँ आप देख सकते हैं ये था एक शीप जहाँ से हमने अडर सेल से अडर सेल निकाला। अडर सेल क्या होता है? मैमरी ग्लैंड का सेल, मैमरी ग्लैंड के सेल। ओके, वहाँ से हमने एक सेल को निकाला। नेक्स्ट फ्रॉम एग सेल, एक एग सेल निकाला, एग सेल से न्यूक्लियस को हटाया, मैमरी ग्लैंड सेल से न्यूक्लियस को लिया और ट्रांसफर किया एग सेल के अंदर। आपको मिलेगा cytoplasm of the egg cell and the nucleus of the udder cell. उसको एक सरोगेट मदर के अंदर डाला, then you got a very beautiful product that is the clone of a sheep. Sheep का बच्चा आपको मिला, that is called as Dolly. Normal physiology and development के लिए कितना काम आता है TRANSGENIC animals हम देखने वाले हैं। In transgenic animals a foreign gene is introduced due to which the growth factor is altered. Foreign gene को हम TRANSGENIC animals के अंदर इंट्रोड्यूस करेंगे, जिसके वजह से हम पढ़ाई कर सकते हैं जीन रेगुलेशन के बारे में और ये gene day to day activities को कैसे अफेक्ट कर रहा है। Study of the diseases, disease को भी हम स्टडी कर सकते हैं। जैसे कि हमने एक transgenic model, uh, of the animal बनाया, ओके, TRANSGENIC एनिमल मॉडल, जिसमें हमने एक disease called as Alzheimer's, okay, brain related disease है, उसको हमने अल्जीमर्स इंड्यूस करवा दिया या फिर कैंसर इंड्यूस करवा दिया। अभी हम उसके, उस एनिमल के पास ये डिजीज है, अल्जीमर्स है या फिर कैंसर है, अब हम ड्रग ट्रायल करेंगे, ड्रग्स को हम उस एनिमल में ट्रायल करके पता करेंगे क्या ये अल्जाइमर क्योर हो रहा है कि नहीं। ओके, नेक्स्ट इज अगर ये क्योर हो रहा है then that drug will be administered to humans also. Biological products, breast milk जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है बेबीज के लिए for up to, uh, 6 months to 1 year, उसका ऑल्टरनेटिव भी आ चुका है through this transgenic animal. The milk contains human gene alpha lactab-, lactalbumin. Okay, human gene la-, alpha lactalbumin इस मिल्क में हमने रिकॉम्बिनेंट बनाया है यूजिंग ट्रांस, अ, अ, TRANSGENIC animals से हमने प्रोड्यूस करवाया है, जो कि ऑल्टरनेटिव है, मदर्स मिल्क की ऑल्टरनेटिव है। Okay, vaccine safety, transgenic animals are used as a models, okay, organism models जिसमें हम वैक्सीन की सेफ्टी टेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि अभी कोरोना वायरस के लिए कितने, अ, कंपनीज वैक्सीन्स बना रहे हैं, तो वो डेफिनेटली TRANSGENIC animals में चेक करेंगे। So that is all for you today guys. हमने आज बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स पढ़े, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स पढ़े, सेल लाइंस के बारे में हमने पढ़ाई की, कुछ TRANSGENIC animals के बारे में पढ़ाई की। आई होप आप सबको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। So you can let me know about the experience of this class in the comment section. Okay, अगर आप सी एस आई आर नेट के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं और अनअकैडमी में ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, और नेहा तनेजा मैम को फॉलो करना शुरू कर दीजिएगा। आपको डेली लाइव क्लासेस मिलेगी, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेस मिलेगी, live test and quizzes, then unlimited access आपको मिल जाएगा। और ये है आपकी प्राइसिंग की पैकेजेस, जैसा आपका कंफर्ट है उसको आप चूज कर सकते हैं। 10% ऑफ के लिए you have to use the code Neha. So like, share and subscribe and also comment on the videos. Okay, to our YouTube channel GurMantra shiksha ka granth. आप हमारे telegram channel पे ज्वाइन कर सकते हैं, फेसबुक पेज या फिर वेबसाइट को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप हमसे बात करना चाहते हैं या फिर कोई क्वेरीज को सॉल्व करना चाहते हैं तो आप हमें मेल कर सकते हैं या फिर कॉल भी कर सकते हैं। So thank you so much guys, have a nice day. अच्छी तरह से अपना प्रिपरेशन करना शुरू कर दीजिएगा, स्पेशली रिवीजन। स्टार्ट रिवाइजिंग गाइज, सबसे इंपॉर्टेंट है। मैं सीरियसली आपको बता रही हूँ कि रिवीजन करना शुरू कर दीजिएगा। Okay, thank you so much guys.